लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें सर खतरनाक आतंकवादी जकारतों ने शहर में कई जगा पर बंब लगा रखे हैं जिनमें एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन, बड़े-बड़े होटेल्स, स्कूल्स और कई अस्पताल भी शामिल हैं उसकी शर्थ है कि उसके चार साथी जो पिछले बंब लास केस में गिरिफतार किये गए थे, उन्हें आज बारा बज़े तक रिहा कर दिया जाए, वरना वो रिमोट से इन जगों को उड़ा देगा हमें चार अतंगवादियों के बदले हजारों हिंदुस्तानियों की जान जादा प्यारी है सर, वक्त बहुत कम है, अगर जकार्तों को चलनी जवाब नहीं दिया गया तो जकार्तों को सिर्फ एक ही आदमी जवाब दे सकता है कमिश्टर सूर्यदेव सिंग कर दो क्यादियों कि मतले है तो तो क्या चार्तों कि एकार्तों कि जक फिर्फ नहीं आदमी जादियों आओ मेरे यारो आओ, पुशामादी, एक से रखो हिंदुस्तान की पोली, जिस पर सारी दुनिया नाज करती है, और एक तरफ अकेला जकारतो, जिस ने तुम जैसे पुलिस वालों को अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया, अफिसर, लगता है तुमारे हिंदुस्तान के पोलाद को जंग खा गया है, जंग, अहरब, है, भश्यानी ना ओई, रिवाल वर्भ मेरे हमाले कार, शाबाश, बस अब चंद लमों के बाद, मैं इस पूरे शहर को तबाहों बरबाद कर दूँगा, और तुमें सुनाई देंगी, मौत से लिपते हुई, तरद नाग चीके, तुने हिंदुस्तान की पुलिस की ताकत को ललकरा है, लेकिन हिंदुस्तान के पुलादी बाजू, सम नहीं खा दे शकारतो, अच्छा सुर्य देव क्या ये सचे कि तुम गोली पहले चलाते और बात-बात में करते हो, ये आप से किसने कहा, क्योंकि मेरी गोली खाने वारा तो कुछ कहने के गाबल रहता ही नहीं, और जिसने मेरी गोली नहीं खाई, उसकी बातों पर युकीन कैसे किया जा सकता है, तुम अच्छी तरह जानते हो, मैं क्या कहना चाहता हूँ, देखिए, हमारे तरीके अलग-लग है, आप मुझरिम के साथ तमीज से पेश आते हैं, लेकिन मेरे लिए जुर्म और मुझरिम एक ही है, एक के बिना दूसरा वही नहीं सकता, इसलिए अगर जुर्म को खत्म करन अगरा चाहिए, आइ बिलीव इन बुलेट फॉर बुलेट, नमस्ते जगत्म नायन जी, नमस्ते जी, आई साभ बाद मुबार्ट, कैसे हो विशभा, मैं भी पाइल आगा, मंत्री जी नमश्कार, नमस्ते, नमस्ते मंत्री जी, आपकी सरकार्वी बड़ी वह है, मेकप के स आमाल पर कितना टैक्स बड़ा दिया, खुबसूरती से नफरत कती है, क्या आपकी सोकार्, मंत्री जी, ये मेरा बेटा है, नमस्ते, नमस्ते बेटा, भरा पुरा खांदार है तुमारा सुरेदेव, भाए साभ का तो पुरा खांदान, इनकी पोते काजली है, मेरी बेटी क अगले साल तो मैं रेटार हो रहा हूं, मैं सोच रहा हूं कि काजल आ जाए, उसकी शादी कर दो, वो अपना सुन्दर नगर संभाले, और मैं गंगा ना हूं, मेरे हाथों पर इतने खून है कि मरने से पहले उन्हें दोना तो पड़ेगा, ये क्या जिजा जी, अपने बाप की तस्वीर पे फुख दिया, ये उसकी खुश्किस्मती है कि ये सिर्फ तस्वीर है, अगर वो जिन्दा होता तो उसे इसी तेह खाने में कैद करके रखता, जैसे औरंग्सेब ने अपने बाप शाजाहन को कैद करके रखता था, आपको इतनी नफरत क्यों है अपने बाप से, आकर आप उनी का खून दो, अगर उसने सूरियदेव सिंग को अपना समझा, अपने भाय की अउलात को अपना समझा, अपनी सारी जायदाद, अपनी सारी स्टेट, सूरिय देव सिंग की आुलाद के नाम कर गया हराम साता यही तो खड़े खड़े मेरी बच जाती है जी जाजी जायदाद नाम करनी थी तो सूरिय देव के नाम पे करता लेकर उसके ओलाद, ओलाद के ओलाद, उनके नाम क्यों कर गया उस कमीने को डर था कि कहीं सूरे देव सिंग पिखल कर सारी चाधाद मेरे नाम ना करते अपने खुम पर इतना नाइतबार जज़ा है क्यों इतनी बड़ी नाइंसाफी की आपके साथ क्योंकि मैंने तुम्हारी बेहन से ब्या किया था, एक कोठे वाली से ब्या किया था नए, नए कुबूल किया उसने, कहता था, घर को कोठा बनाएगा क्या तारी जायदाद से बेदखल कर दिया पापजी आपके बाप में आपको सिर्फ जैदाद से नहीं पलकी जिन्दगी की हर उस खुशी से बेतखल कर दिया जो आपके विरास्त थी संत की भर जिल्लत के टकड़ों पर पलते पलते हमारी हाला तु सपाहिज की तरह हो गई है जिसके पास चलने के लिए बैसा की तो है और उसे पकड़ने के लिए हाथ नहीं नागिंदर तेरा बाप मेरे बाप की तरह हराम जादा नहीं काजल के मरने के बाद संदर नगर और सारी चैदात का बारिस मैं हो जाओंगा और कल काजल एरपोर्ट से खर तक नहीं पहुँश पाएगी इसका इंतजाम भी हो गया है पापाजी क्राप नहीं रात मैं तो स्वेय नहीं स्वेया नहीं देखो बापा काजल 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 पूजी, पड़े पापा की तबियत ठीक है न, तरह देखें उनकी आखें कितनी लाल है तेरे आने के खबर सुनने के बाद, राद भर तेरे बड़े पापा सुने ही इंका बस चलता, तो ये सुरज को भी दुबने नहीं देते सुरज को भी काजिल जैसी पोती होती न, वो भी दूबना भूल जाता देखें बड़े पापा, हम कितने बड़े होगे बिल्कुल आपके बराबर हैं, क्यों? है न, बुजी? तो कितने में बड़ी होगे बिट्टू, मगर भाई साप के सामने तूट्डी हैगी, जितना उन्होंने तुझे गोद में देखा था चलो, चलो, घर चले नहीं बड़े पापा, तब तो आपको हमें गोद में उठाकर ले जाना पड़ेगा ओ। अज़ेगा अज़ेखा लुझे झाल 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 जाओ, जोट जाओ, नेगर आदेगा तुम्णा जाओ पस्टर ओ, कम ओन, कम ओन, कम ओन, सिट डाउन, बेबी सिट आफ, ओकी अरे वाह, अनू के पराथे आज तो हम अपनी गाजल बिटिया को अपने हाथ से पराथा खिलाएंगे लो बड़े पापा, फिम बड़े हो गए, अपने हाथ से खाएंगे बेटा, तु अपने हाथ से खाएगी तेरा पेट तो भर जाएगा तेरे बड़े पापा का पेट कैसे भरेगा हमारे हाथ से, लिजे हम अपने भालू को खिला रहे हैं और फिर भालू हमें नाच दिखाएगा क्या, क्या, बापा बच्छपन में नहीं दिखा देता आच दंरू , तू भी मैக inhib purse । मिह भेच्छाल ह्ता भालू का डास हाँ चलो चलो रुक मनी देखो नो कैसे मेरे पीछे बढ़ी हुई है इस सुम्रे में मैं भालू का डास करूंगा क्या बूजी बोलिए न बच्चे जिद करें दिखा दिजी न अरे ढम रूफ दे ताल इस से लोफ देखा है अरे कीर के आओ उपर से अकर यह बढ़ी करें से लोलिए उसे कीरे पड़े उसे भरवार करें, उसकी भीवी अंधी हो जाए, कि अवला कुटी कमीनी निकलें, नास पीटें, उन कल्मुहों की हिर्मत कैसे हुई, तुछ पर नजर डालन। जाचा है, हाँ बड़े जी जाची, जब हमने सुना कि बिटिया रानी पर हमला हुआ है, हमारी तो खड़े खड़े, बच गई। गोली काजल पर नहीं, पुलिस पर चलाई गई थी। भाई सब, गोली का कोई एमान नहीं होता, वो यह नहीं देखती कि जिस सीने में वो खुस रही है, उस सीना किसका है। गोलियों को भी इतनी तवीज होती है कि फॉलादी सीने के सामने अदब से पेश आएं पिशंबर। बढ़े जीजा जी, मुश्किल तो यह है कि आपकी सलामती के लिए किसमत को आपका साथ हर बार देना पड़ेगा। लेकिन दुस्मन की काम्याबी के लिए किसमत को उनका साथ जैजा है, सिर्फ एक बार देना पड़ेगा। तुम फिकर मत करो बनवारी, जिस दिन मेरी काजल का बाल भी पाका हुआ, उस दिन कयामत आ जाएगी। जेट जी, आप यह खूब हैं, आज ही मैंने अपने बाल साइट करवाए हैं और आज ही आप करामत की बात करते हैं। अभी तो मैंने काजल बिट्या का लाया हुआ शीमिक शूट में नहीं पैना। आपके छूटी दादी भी काम नहीं है। दमरू विशंबर, तुम लोग जैनाराण जी की बेटी की शादी पर आ रहे हो न। हो मिनिस्टर साहब के यहां। अच्छा वह भाई साब आपने याद देला दिया। मैं तो भूल ही गया था। अरे दमरू, सब को नाश्ता वाश्ता नहीं करवाओगे। करवाओंगा तू नहीं करवाओंगा, मैंने भी रिखिया। सांप तो दूद पीते हैं, आप लो क्या पिंगे। ना, ना, नगंडा, ना, जाने जी, जाने जी, जाने जी। अच्छा मैं साब, इसाज़ती जी। इसाज़ती जी। हरा शुक्ची से बचाय रखे, तुम्हारा कविया मंगर ना हो। नचलों पालों, असलों पुडियों, दो दिन गी आतादी। आज तीरी कल मेरी बन्नों हो जाएगी शादी। हाई ठीर कहाई सेर सपाता। हाऊ पानटो… नैन लड़ी। पेच बढ़ी जर्द बढ़ी। मुझ सजना ये चुँ माचअना पर मैंने कहां पर मैंने कहां, ना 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 तैयार के साथे में घाटा। आइबो ओकादा, आइबो ओकादा, आइबो ओकादा फिर पुस ने कहा ओ जान वफा जरब पास तो आँ दिल जान से मैं आशिक हो तर रहा पर मैंने कहा तीरा है जाँ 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 बीवफा जाँ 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 जा घर बैठी थी आराम से मैं छट पे गई कुछ काम से मैं सीड़ी पे था वो चोर खड़ा दिल के अंदर था शोर बढ़ा महर गली में सन नाटा मैं में कप करके आई हो तो दीवर में बाँ जाई हो ना जाने नजर मुझे किसकी लगी हिच की लगी रभा इच की लगी रणा इच की लगी जो पानी पियों तो रिस्क लगी जो प्यार करों तो रिस्क लगी में काच की हो मत तोर मुझे मेरा कच्रा अजाएगा मेरा कच्रा दूल जाएगा मेरा पाउदर अजाएगा मत आई गो पाठा आई गो पाठा काजल कल ब्या पे तुझे खुछ नाश्टे देख मुझे ऐसा लगा जब तेरी भी टोली मुझे जल्दी भेजनी पड़ेगी बड़े पापा, I don't like you, आप बड़े बदमाश है क्या करूँ, बदमाशों के साथ जो रहता हूँ, सोबत कासर तो पढ़ी जाता है ना आप हम इतनी दूर इसलिए भेज रहें ताकि हमारी सोबत कासर आप पे ना पढ़े नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है बेगा बड़े पापा, एक दिन हम इतनी दूर चले जाएगी कि आपी पकड में नहीं आएगे, देख लेना काजल, बात तो सुनो हमें नहीं सुनना काजल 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 हालो, 203 की क्या रपोर्ट है, और 701 की, ना का बंदी कर दो, रेल्वे स्टेशन, बस्टेंड, एरपोर्ट, सब रास्ते बंद कर दो, जल्दी करो डाप्टर, हाँ, जस्ट अ मिनिट, भी आउना नाई, हेट्वार्टर्स, हेलो हेट्वार्टर्स, हाँ, कुछ पते हैं, हाँ, हाँ, जेट जी, ये सब क्या हो गया, अभी तो हमारी पिट्टो ने सोलगा सावज भी नहीं देखा था, मैं तो कहते हूँ, आध लगे हराबजादों को, सूर की जने होंगे, जो हमारी पिट्टो को उठाया, जय जय, पत्ताने उसके साथ क्या स्वलू कर रहे होंगे, कुछ नहीं होगा, उससे कुछ होए नहीं सकता, हांसला रखिये भाई साब, काजल मिल जाएगी, इस हाथ में मिल लगी है तो भगवान ही जाने, तो मेरे बड़े पापो को नहीं जाने, अगर मुझे कुछ हो गया ना, तो हम तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़े, जोड़ हड ME मिल लड़की लड़की को हमारे हवाले कर दे, बाबू हुएु lot हुए, उंट इग है कि अगलाव कि अगलाई थे कि टूच ते अगल आगल इपनते हैं कि अंस सो कि भी हैं! कि अंसे कि प्लून से Сब अगर एक घंटे के अंदर मेरी बच्ची नहीं मिली, तो मैं कानून अपने हाथों में ले लूगा, जो लोग बारूत के ही जुबान समझते हैं, उन्हें अच्छी तरह से समझा दूगा मैं बाजसाब काजल, काजल को कुछ नहीं होगा, बाजसाब काजल आगी, काजल, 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 बड़े बच्ची, मेरी जान, तु मुझे छोड़ कर काजल गेजी, मेरी बच्ची, तु कहां थी मेरी बच्ची, मेरी जान, बड़े पापा, हम तो मरी गए होते, अ इदर हो जुआ है इस्पेक्टर बूचे क्या ना है तुम्हारा? करन करते क्या हो? जंग किस से? भूग से, बेकारी से, अपनी किसमत से और अपने आप से तुम परसो मुझे मेरे आफिस में मिनो, जिन आओ रुकमनी, अच्छा हुआ हमारे बिटो सरी सलामत वापस आ गए गा काजर बेटा, इनका शुक्रियादा करो हम इनका शुक्रियादा नहीं करेंगी बड़े पापा शुक्रियादा करने से एहसान खत्म हो जाता है और अगर एहसान खत्म हो जाए तो दोस्ती कैसे शुरू होगी? पुलिस शहर का चपा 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 चान रही है बिशमबर सेठ आपने वादा के दफ पुलिस से बचाने के लिए आप हमें किसी मैफूच जगे पर भेज देंगे काली, मेरे प्यारे जीडा जी अपने वादे के मुचाबे तुम लोगों को उस जगाप पे भेज देंगे जहां पे सूर्य देशिंटो क्या तुम अपने हाप को भी नहीं धूच रकाऊँगे माटे आग इंदर जी पबरी मिट्टी को मिट्टी के हवाले कर दो जज़ए क्या हो गया भाइसाब मैं आज किसी और ही सुरी देशिंग को देख रही हूँ मैंने कभी पहाड़ों को हिलते भी नहीं दिखा पहाड़ों के ओलाद नहीं होती रुकमनी ओलाद ओलाद आदमी को कमजोर कर देती है आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं सोचना पड़ता है पता नहीं कौन मेरी पीच पीशे मुझ परवार कर रहा है मुझे डर है कि कहीं मेरी बर्दी मेरी पच्छी के लिए भी शापना बन जाए मैं समझते हूँ ऐसा मैंने तो काजल को सिरफ पाला है जब मैं उसके लिए तनी परशान हो सकती हूँ तो आपका क्या हाल होता होगा आपकी जान और जहान दोने तो काजली है तुमने काजल को सिरफ पाला ही नहीं रुखमनी तुम तो उसकी परवरिश में अपना घर बसाना भी भूल गई तुम ना होती तो मुझ जैसा अखड़ पूलिस ओफिसर अपने आरुन और कीता की आखरी निशानी को कैसे संभालता आपने भी तो एक बेसारा को अपनी बहन का दर्जा दिया मुझे गाजल की बुआजी बना दिया रुपमनी, सोच रहा हूँ के काजल को तुम्हारे साथ सुंदर नगर भेज दू सुंदर नगर? रोशनलाल जी के पास? रोशनलाल मेरे बच्पन का दोस्त है और फिर उसका पोता रोहित आर्मी में डॉक्टर भी बन गया है वहां काजल महफूज भी रहेगी और अगर काजल और रोहित ने एक दूसरे को पसंद कर लिया तो उन दोनों की शादी भी करवा देंगे लेकिन आपको लगिन है कि आपकी कहने से काजल उचले जाएगी? हाँ रुपमनी, हाँ सोचा था कि इस बार उसे जी भर के देखूँगा उसके साथ वक्त गुजारूँगा, उसके साथ खेरूँगा मगर उसे सुंदर नगर जाना ही होगा रुपमनी काजल को सुंदर नगर जाना ही होगा कमें हाँ तो करन, कौन-कौन है तुम्हारे घर में? चंद फाके, चंद टूटे हुए सपने और एक बिमार मा मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? मेरे जैसे नौजवानों को सिर्फ एक मौका चाहिए सर कि अपनी आवार्गी को हिंदुस्तान की सिंदगी पर कुर्बान कर सके कैसा मौका चाहते हो तुम? वो मौका जिसे इस मुल्क में नौकरी कहते हैं नौकरी खत्रे की हो तो मौत भी हो सकती है मौत तो मुफ्त में बंदा में कमिश्णर साब जान तो जिंदगी लेती है जिंदगी से बहुत नाराज रखते हो जिंदगी से नहीं, अपने आप से तो आज से ये नाराज़ भी खत्म हो ही समझो, बढ़े तुम्हारी नौकरी पक्की करना क्या होगा मुझे? मेरी जान की इफाज़त आपकी जान? मेरी पोती काजल लेकिन आपके पास तो इतनी पुलिस है, फिर इस काम के लिए मुझे क्यों? पुलिस की माजूद्गी की वज़ा से काजल हमेशा दुश्मनों की नजर और उनके निशाने की जद में रहेगी और मैं उसे महफूज रखना चाहता हूँ फिर मुझ पर यकिन की वज़ा? मेरा विश्वास वरना सूर्य देव सिंग तो अपनी परचाई तक का यकीन नहीं करता आज से तुम काजल के बॉडिगार्ड हो जाओ, सुंदर नगर जाने की तेयारी करो सर, जाने से पहले मैं अपनी माँ से मिलना चाहूँगा ओके थैंकियू सर्फ करन, तुमने अपनी तनखा के बारे में कुछ नहीं पूचा जो सूर्य देव सिंग अपनी परचाई तक का यकीन नहीं करता उसका यकीन ही मेरा मुआपजा है और बाकी जो आप देंगे, वो मेरा इनाम होगा बद्भाई सर्फ दाक्टर साब कहते हैं फिकर करने की कोई बात नहीं है तुछ चलती ठीक हो जाएगी मुझे मुझे घर ले चल ले चलूगा जब तु बिल्कुल ठीक हो जाएगी न तुझे घर ले चलूगा ये ठीक कहता है बेंजी आप बहुत खुछ नसीब हैं जो आपको करन जैसा बेटा मिला अच्छा मा, मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ डॉक्टर साब तेरा पूरा ख्याल रखेंगे अपना ख्याल रखना पता नहीं मेरे लिए कहा कहा मरता रहता है ये जिन्दगी भी तो तेरी दी हुई है तेरे लिए नहीं मरूँगा तो किसके लिए मरूँगा अच्छ मा, चलता हूँ भगवाँ तुझे कामिया भी दे आई डॉक्टर डॉक्टर साब इन रुपयों का मेरे लिए इतना ही मोल है कि इनकी वज़े से मेरी मा की जान बची ये लीजे सरुवत पड़ी तो और लाँगा अब मेरी मा के इलाज में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए डॉट बड़ी, मासल रखो एक अजनवी लड़के को काजल का बॉड़ी गड़ बना दिया वो अजनवी नहीं है रुक्मनी मैंने उसके बारे में सब कुछ बता कर लिया शहीद फौजी का बेटा है मा बिमार है, हस्पताद में है आपके पुलिस फोर्स में कोई काबिल आदमी नहीं है जो काजल की हफाज़त कर सके प्राविल तो बहुत सारे ओफिसर्स हैं लेकिन मैं काजल के साथ कोई पुलिस का आदमी नहीं चाहता पुलिस होगी तो काजल दुश्मन की नजर में आ सकती है धोका बसकता है धोका तो खा गया धोका तो खा गया पुलिस कमिशनर काजल की मौत उसकी जिन्दगी की फाज़त करेगी वहां जिना जी वहां जज़ेंग बनवारी बास को धोका देने के लिए बास से भी उपर उनना पड़ता है सूर्य देव सिंग इतना शातिर है कि जमीन पर रहने वाले खीडों की जरा से जुमबिश प्यूज की निगास बच नहीं सकती उसका भरोसा जीतने के लिए हमें एक ऐसा अगमी चाहिए था जिस पर सूर्य देव सिंग के शक का साया भी ना पड़ सके हमारी किसमत अच्छी थी कि हमें करन मिल गया सुन्दर नगर और सारी जाइदाद हासल करने के लिए हम कोई भी किम चुका सकते हैं लेकिन याद रहे ये कतल एक हादसा लगना चाहिए ऐसा ही होगा तेरे बगहर तो पनवास में बड़े पापा रहेंगे अरे डम्रो सब चीज़ें गाडी में रख दी है ना जी सिर्फ महीं बहार में कथा बड़े पापा प्लीज बेटा बुजी करन ये सिर्फ तुमारी ड्यूटी ही नहीं बलके तुमारी जिम्मेदारी भी है मैं जानता हम सर ये रही पिस्तौर और ये रहा तुमारा ड्यूटी करो तुम लोग वो ठीक चला रहा है माजी मुझे तो डर है कहीं सुन्दर अगर पहुंचते पहुंचते काजल बिटी या बूडी ही ना हो जाए अगर इसा हो गया तो रास्ते में कहीं अच्छा से लाना कर देखके इनकी शादी करनी पड़ेगी हाँ हाँ वुट करानवे या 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 वाँ या वाँ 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 पड़ी जलजी आ गया आप जीप से ऐका हो जासे हम की ऑफनी तक हुझे गया सतके जावा बेभी जी, आप तो बहुत बड़ी होगे। क्या करती धन्नो, बहुत कोशिश की, लेकिन छोट नहीं रह सकी। धन्नो, बात करने को बहुत टाइक पड़ा है। पहले जीत में से समय को उठा के लाओ। सतके जावा, मैं तो समझे में विलाइती गुट्टा है। जो भी जापने साथ लेकि आए है। मैं विलाइती गुट्टा नहीं हूँ, खाली हिंदुस्तानी हूँ, तु को नहीं हूँ दम्रू, यह धन्नो है भेरा चाचा की बेटी। और धन्नो, यह दम्रू है। पीपी जी, यह पच्टा भी है, यह तिरिफ नाम का दम्रू है। घमर्दार, मेरा मदा गुड़ा है न। दम्रू, वहाँ क्या पबब कर रहे हूँ। चलो, जल्दी से समान उठाओ। भेंजी, यह ड्राइवर जी का क्या करना है, यह इतने सोएंगे। यह ड्राइवर नहीं है। इनका नाम करन है, बिट्टू के बॉड़िगार है। तेरे साब ने हिफाज़त के लिए भीजा है। इनके रहने का बंदबस करते हैं। चलो जो जोुँ! हाथ लगाँ। लगाँ। क्यूप। देखने के लिए के करनट लगता है कि नहीं। कल जूप। घोर, कल जूप। हाय। सथ के जावन। फट के जावन। कोईलो, और जा चालो। बारवर जी के समाने आप हमारे साथ आई ये पास ट्रेन में पैदा हुआ था क्या? सदके जावा, तुझे केसे पता? सिगनल तोड़ तोड़ के जा रहा है, इसको बोलर स्टेशन आ गया है सदके जावा, बीबी जी, गुड़ गुड़ मॉर्निंग गुड़ मॉर्निंग, गुड़ मॉर्निंग यहां की सुपः कितने खुबसूरत है न ये पहार की सुपः है बीबी जी, महमानों को इसी तरह जगाती है सदके जावा हेलो, कौन बोल रहे जी? अरे सहब जाव, सदके जावा हलो, बड़े पापा बेटा कैसे हो, ठीक चाक पहुचके? हाँ बड़े पापा बेटा बोर तो नहीं हो रहे नहीं बड़े पापा, लेकिन आपका बाहर है मैं बहुत जल्दी आउँगा, कैसा लग रहा है वहाँ? बहुत अच्छा लग रहा है बड़े पापा एक मेंट बूजी से बात करिये हाँ, दो गुद्मर अरे रुकमने, क्या हुआ? गाउं के धुन मिटे तो चननर राबे होते भैसाब अब अपना खायर रखेगा जल्द उड़ जा रे पंची के अबुए सत के जामा, जरा स्टेडी लगा कर मुंडे से मेरी चोली तो उतार दे न कर बंदर चुराने के रहा था यहां के बंदर चोली चुराती? पहाडों के बंदर ऐसे ही होते है जी कैसे होते है जी? बिलकुल तुम्हारी तरह काजाल मैं क्या काजाल, पुत्तर, बित्या लग जाए अपने अंकल देशने अब मैं दीर नू ठंडर हाई रोहित, कैसे हो? आज यूचल, खोद हसता हुआ, दूसरों को हसाता हुआ काजाल, अपना रोहित इतना खुश नसीब है कि सारी दुनिया के लोग इसके सामने अपना दिर खोल के रखना है खोलता तो मैं हूँ, लोग तो सिर्फ अपने दिर मेरे हवाले कर देते है Mr. Heart Specialist, कहीं मरीदों को ठीक करते करते, खोद दिल के मरीद मत पंचाना वह, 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 रॉचनलल जी, नमस्ते नमस्ते पैंगी, नमस्ते वह, उलुना पच्छा हमादा किते हैगा अरे रॉचनललल जी, आप तो जानते है कि अंकल को यहां बलाने का एक आइडिया है मेरे पास आप और मैं मिलकर काजल को किड्नाप कर लेते हैं फिर तो आने आना ही पढ़ेगा कजल किसमागी क्यो काजल, मुझे किड्नाप करना सारा मुश्किल है मेरा बोडिगाट जो है बोडिगाट? जी हाँ, काजल के हिफाज़त के लिए तक काजल के हिफाज़त के क्या दुरूरत है? करन, ये रॉप्शनलाल जी है ओय हलो यंग मैं, शेक हैंड हलो सर्म ओय मैं क्या, ग्रेपत तुमारी बड़ी दुरूरत है तक चेरे पे मुस्कराट का मैं मेरे ड्यूटे मुस्कुराने की नहीं काजल के हिफाज़त करने की है वेल से, वेल से, आम इंप्रेस्ट, हाई, आम रोहित कभी कोई दिल की शिकायत हो, तो ज़रूर याद करना अच्छा मैं चलता हूँ, पता नहीं कौन से दिन मेरे इंतजार कर रहा हूँ और दादू, आप शायद भूल रहे हैं, आपको भी टेंडर की मीटिंग में जाना है ओ लोशी आपा, काजल बिटिया, तू तो जरूर मेरे बिजनस ता उखान करना के रहेंगी जब पहने दिन मेरे यह आदत होए, कि मैं अपने टेंडर मीटिक पूल लिया तो ओके की होगा और पहन जी अज रात नू तुम सब आदर दिनर अर अरियर जी विए जी भाइ तावल भी सात लाया, चड़ भी पहन के आया हो मेरी पहन्ट किदर है वो रामजी पतळोन किदर है वो तुरमुजी, यह सुदर नगर तो कमाल की जगह जर घुले आम सिरी हो जाती है मेरी पैंक साथ कई है तुरमुजी मरी पैंक, तू हुई मंध। ज़ाना कहीं तूम, इसे तू नहीं ढूंड रहे हो तू मेरे पैंक की साथ क्या कर रही है तांका लगा रही थी तांका लगा रही है तांका भजा रही है हाई सदके जावाँ देख दन्दू मेरे से मजाग मत कर मुझे काजल मेरे सबने साथ में दिनर लेने जाना है समझे I am already toilet, too late घर का गर्मा गरम खाना छोड़के होटल का ठंडा खाना खाएगा कैसन के जाओं रोहित, दुन्या में इतने सारे लोग है इतने सारे नाम है लेकिन कोई एक नाम होता है जिसे सुनकर दिल धड़कने लगता है ऐसा क्यों होता है, रोहित? वो तो मुझे नहीं पता काजल लेकिन हा, इतना जरूब कह सकता हो कि दिल सिर्फ धड़कने की आदा है उससे ये नहीं पता होता ह intéressant क्यों दढ़ करा है? किस के लिए दढ़ करा है? ये दिल भी क्या चीज है रुए ओए रुए पुतर, प्रेंट काफी हो गई, अब खाना शाना भी हो जाए फूटिल रहती ही पिछले दो केंटे से कदम से कदम मिलाकर कभी दो इंचे दर से कभी दो उंचे दर के विलाज़ती नाच नाच है क्या? बिलकुल नहीं नाच तो हमारे लमाने में हो क्या खून में आच लिख जाती थी काजल पुतर, तेरे दादाची की शादी में मैं नाचा थाई तो नाचा था के हवादार भी गोड़े से उतरकर हमारे साथ नाच से लगा और रोहित, तो काजल को सुन्दर नगर की सहर कब कर राएगा? ये? इनी दूसरों के दिर चीरने से फुरसत मिले तब ना? दादू, कल ये डॉक्तर तमाम बेवार दिनों से चुट्टी लेकर इस सहतमन दिन को बहलाने के लिए एक ऐसी जगह ले जाएगा, जहांकि खुबसूरती देखकर एक शेहनशा अपना ताज, एक सिपाई अपनी तलवार और एक इनसान अपना दिन लेगा का लग दे ये हां कि सबसे खुबसूरत और सबसे ज्यादर खतरनाक जगह है काजल खतरनाक क्यों? खुबसूरती भी तो अकसर खतरनाक होती है काजल और वो जो तुम नदी देख रही हो ना अपना महिवाग था ना महिवाग, उसकी गर्फेंड सोनी उसी नदी पर बैचारी एक कच्छे घड़े पतेर के गई और डूपके मर गई अरे साइड अरे सर्वेट क्या? शियो दो फूलिष कड, सोनी को सुमिक से खनानी चाही थी कम से कम ढूपने सो तो बच जाती रोहेट! हम गॉन गई गई गयुप! अरे सब्सकी हर साल यह से कोई ने कोई गिरके मर जा था अभी पिछले साली एक लड़की या उसे गिर के बारी किया शायद उसका पैर फिसल गया था करन ऐसे केसे देख रहे हूं क्या होगी असमे करन क्या हो भाई कहा खो गया है कुछ नहीं यार तुम्हारी आखें बड़ी अजीव है ऐसी आखें या तो किसी दीवाने की होती है या पर किसी कातल की तुम्हें क्या रखता है भाई पास आने से डर अगर कोई लड़का किसी लड़के को लिफ न दे तो लड़की को क्या करना चाहिए वरी सिंपल किसी और लड़के से लिफ मंग लेनी चाहिए यो इंपॉसिबल मेरी सहली की जिंदेगी का सवाल है और तुम तुम इतनी लव स्टोरीज पढ़ते हो बताओ ना अपनी सहली को बोलो कि कोई प्रॉब्लम क्रेट करें प्रॉब्लम? ऐसी प्रॉब्लम की लड़के को लड़की से हमदर्दी हो जाए एक बार हमदर्दी हो गई तो सौ मेंसे नबबे मौको पर हमदर्दी प्यार में बदल जाती है और बागी तस मौको पर? वेरी सिंपल, शादी यह क्या कर रही है आप तो? वेरी प्रॉब्लम मेरी प्रॉब्लम है और मेरी प्रॉब्लम यह क्यों मेरी प्रॉब्लम नहीं समझता अगर मैं इसे प्रॉब्लम बताओ तो प्रॉब्लम अगर नहीं बताओ तो प्रॉब्लम जबताओ तो जबताओ मेरी प्रॉब्लम जो बादी मेश लिए।। मेरी प्रब्लम में होती। और उसकी प्रोब्लम यही कि इसकी कुल पॉप्लम नहीं। बिरिभ पॉप्लम। इस पॉप्लममे इस विचार ये बेहल गोर्पोलम में डाल रही ह। हमदी सुनन Nepंढ 모두 अप्र क्या डंवट। Oh no problem no problem करे, बाग क्या देख रहा हो गरे, देखते नहीं काजर के जिन्दकी खत्र में है, जाओ जाके काजर को बचाओ, जाओ करे, जाओ, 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 जा कर बड़िया का … कारिण यू, कार दर लू भू हुआ हुआ हो, have! कारिण ल Χार्ण gotta कारिण भ listener肥 अ, हुआ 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 ह रह् कर दो कर दो कर दो कर दो की दो गर्त करोड़ी ने यहाओ अरे क्या बच्चों की तरह चीख रही हो, अभी तक ना दो मरेट पे चलांगे लगाने लगोगी, और याद रखना, आगे से बैल को अपने पीछने आगे भगाना पर रोहेत, मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा है, कहीं मेरा हाट फेल न हो जाए लड़कियों का दिल अक्सर उनके घुटनों में होता है, इतनी जल्दी नहीं होगा रोहेत हलो साफ मड़मरू, तरह रहमनत को फोन देना, मुझे इनकवारे करनी है अरे बेवकूफ मैने तेरे लिए फोन नहीं किया, मुझे काजल से बात करनी है काजल हलो हलो हलो, बड़े पापा कैसी हो, बेटा हम बिस्तर में है क्या हुआ हम गिर गए थे, बड़े पापा कहां कैसे करन कहा था भुलाओं से बड़े पापा, हम ठीक है, हमारी गलेती थी Don't worry, I'm fine हाँ, बेटा तुम्हारा वहाँ दिल लग गया है न लग रहा है बड़े पापा, हमने तो यहाँ एक दोस्त भी बना लिया अच्छा अच्छा तुम्हारा दोस्त तुम्हारा खयार लगता है कि नहीं बहुत खयार रखता है बड़े पापा तुम्हें पसंद है हाँ बड़े पापा, पर बोलता तो बहुत कम है, हसता तो बिलकुल नहीं बेटा, तुम तो पत्थर में भी जान डाल सकती हो, उसे हसना भी सिखा दो सिखा देंगे बड़े पापा सब सिखा देंगे आप भरोसा रखे असना बोलना तो क्या उसे नाचना गाना भी सिखा देंगे पर आपका बारे बड़े पापा, हमें जरूरी बात करनी है हाँ, तो फोन पर बोलो ना बेटा फोन पर नहीं बड़े पापा, हमें शरम आती है आपको यहां आना पड़ेगा ठीक है, ठीक है, मैं आउंगा भाई हल्दी वाला दूद पीलो, ठीक हुजाओ गोजे, यारोन लाई बिट्ट, प्लीज जिद मत करो अच्छा, आंटी में चलता हूँ अच्छा, बाई रोहिट केट मिल सून, करन ने साथ चलो, कुछ दवाईया देनी है यार करन, तुभे लड़किया समझ में आती है मैं कुछ समझे नहीं कवाल है लड़कियों का कहती कुछ है, मतलब कुछ और होता है पूछती कुछ है, सुनना कुछ और चाती है मैं कई लड़कियों के दिल खुन के देख चुका हूँ लगते सब नामल है, अगर होते नहीं मुझे इस मामी में कोई तरज़वा नहीं लगी जाप बीबी जी, लगता है आपर किसने जदू टो ना कर दिया है लगी में आपकी नदर उतार देती नहीं इस रोप का कोई लाज नहीं दन्नो है रे हाई सत के जवाँ कौन कुछ नसीब है वाँ इसने मेरी जान बचा कर मेरी जान लेली सच्ची, तो फिर मैं आपको कल चूडियों वारे मंदर मिले चलूँगी कितनी प्यारी प्यारी चूडिया है धन्नो बीबी जी, ये तो मुरादों वानी चूडिया है इस मंदर की यही तो मानता है कोई लड़की अपने पसंद की चूडिया लेकर देवी के चरणों से पवीत्र करके पहने और जिस लड़के से वो प्यार करती है वो उन चूडियों को चूडियों को चूडियों को चूडिया चाहिए धन्नो कौँछे रंग की दू? सभी रंगों की बिट्टू, यह प्रशाद सब को बाढ़ दो बैरुसिंग, चल्दी करो यार, हम भूख लग रही है रोहित, यह प्रशाद है, खाना नहीं सेम तिंग काजल करन ले लो यार यह प्रशाद समझ के दे रही है, तुम मिठा ही समझ के खालो, सिंपल तर फोदे लेश्व, क्यों था पादाद शराद लूख देशाद भीप्ने समझ के खालो रिप्ने समझ मिठे गीजाद मिए्ने समझ जीजाद 2 आः ए ले एुम मिए लूफ़ वताद लूव रहूप जीजगम्ने समझ जीजजव दिजए हूँ प्रूगाँ हुआ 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 है हुआ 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 है छोटी सी उमर में ये दर्द दियारे वेवान पियारे बड़ा जुलम पियारे छोटी सी उमर में ये दर्द दियारे जिसका इलाज नहीं कोई यो रखा मुझे रोग बोलगा जिसका इलाज नहीं कोई यो रखा मुझे रोग बोलगा जिसका इलाज नहीं कोई यो रखा मुझे रोग बोलगा जिसका इलाज नहीं कोई यो रखा मुझे रोग बोलगा चुप गया प्यार पातार में जान है मेरी बस मुझे में मुझे मुझे प्यार नहीं करना था यू बे मौत नहीं मरना था सारा खजूर है तेरा तु मुझे को पसंद का सारा खजूर है तेरा तु मुझे को पसंद का सार लाहा थाय। स्सक्रश गला थाए одной जुक गए कि मुने ना कजरारे मर गई हाई में शरम के मारे जुप से प्यार के जादू चल गए हम दोनों के नाम बदल गए बन गई तू महभूबा मत तेरा महभूब बन गया बीमार की आरे है बन जुल्म की आरे चोटी से उमर में ये दर्द दियारे जिसका इलाज नहीं कोई और अब का मुचे रोग बोलगा जिसका इलाज नहीं कोई और अब का मुचे रोग बोलगा कर लो ये तुमें इतर मुड़के देखता भी नहीं त्यार क्या खाप करेगा अरे सत्के जावा बीबी जी करेगा जरूर करेगा आप भगवान का नाम लेके एक से बारा तक एक ही सास में बोल दीजेगा अगर बारा खतम होने से पहले उसने मुड़कर देख लिया तो समझ लीजेगा सत्के जावान सची ठीक है एक दो तीन चाथ पान छे ताथ वू आठ नो तस गैरा धन्लोक सवा गैरा साड़ गैरा पॉने बारा पाजी फलटके देख जो फूरी के बारा बच जाएंगे पाजल अभी तक जिन्दा है क्यों इसे मैं उसकी खुशकिस्मती समझू या तुम्हारी नाकाम या भी मुझे सही मौके का इंतजार है मैं और इंतजार नहीं कर सकता उसका कल कभी नहीं आना चाहे इस उससे रज़ारी विशुशदी बीव जो है कवाल की जगह है यहां हरद्यो म्हाँ को है कहीं पर संसैट पर प्पपाउंट है कहीं तो छूव पाइट है और बंभू मैं आरे तू तो सौसैड़ पॉइट है पीबी जी धल्ण। यह किसकी आवाज है? यह महुआ के आवाज है बीबी जी. महुआ? यह स्पार की लड़की महुआ, जिसे उस पार की लड़की से प्यार हो गया था. लगर दोनों गाउ में दुश्मनी थी. गाउवालों को उनका प्यार कबूल नहीं था. एक रात, जब महुआ अपने आशिक से मिलने उस पार पहुची, तो गाउवालों इसे माल डाला. माल डाला? वो रोती रही. मुझे कुवारा नहीं मरना. एक बार अपने मांग में अपने आशिक के नाम का सिंदुर भर लू. दिल चाहे माल डालना. मगर जालिमों ने एक न सुने. फिर? फिर? फिर लड़कें जब अपनी महुआ की लाश को देखा, तो वही पुचीखा और ठेर हो गया. उसके बार, उसके बार दोनों की मजारे यहां बना दी गई. कहते हैं, आज भी इन वाधियों में महुआ की आवाज गुचती रहती है. प्यार करने वालों का ऐसा अंजाम? धन्नों, हम इन मजारों को देखना चाहते हैं. सत के जाहां. करों की आएंच करें देखना करें, आरे पीजुची, किला है तंबल के. यह दम्रू का उला गया? यह दम्रू का उन्चो लगया? मेरा निकजिया तोता ह३ए. अइंप तेको किंज़, करता ह३ँए डर गई? डर गई? आत जाओ डरातों में सची काल डर गई रहण डर गई रहण डर गई रहण अहुर último कि रखन leता कि ओयता हुझक अषनide CTU खार, अग्यात, पिर नियुक्त बचा लो आफ उसे के लिए, बचा ले देना पार बचा उने जाओ मैया वहीं जाओ मैंम प्रीज बचा लो उने प्रीर बचा लो मैया करर प्रीज का मैं मैं जो नहीं। झाल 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 marshiste क्षिर को पडाई स 먹ें झाल लंगि झाला सकता। टाल हो प्रूल जए झाला ही झाला है जटक पिर डिश्ट सक्षिंट कर फिर भी आ के पर आ पर त Tips झाला है झाला है झाला है तूल सकतर के बा मलझ टाला है कर दो कि नम नदिल CAP विदया को पर प्रुणा है प्रफटर अराइब थाइभा रख़ अराइब रहां अराइब कर दाराइब कर दोड़ हैं अब प्रुन था बधड़ाना बाषिधा! सब गाहाँ सो इज और सबसे में सभरें कर दोल किgeneration, कर दोल वरसिmonth आरा Say खराये हाथ देखाओ मेरी जान बचाना तुम्हारी बहदुरी थी लेकिन जखम को जखम नहीं समझना बहदुरी नहीं बेवकूफी होती है तुम्हें पता है कभी-कभी छोटे से छोटे जखम भी वक्त पर ना इलाज करने से नासूर बन जाते हैं जान भी जा सकती है अब तुम सोचोगे तुम्हारी जान गई तुम मुझे क्या एक बोडिगार्ट जाएगा दूसरा आएगा और अगर तुम ये समझते हो तो तुम से बड़ा बेवकूफ इस दुनिया में मुझे नहीं मिलेगा और मुझे चाहिए भी नहीं तुम काफी हो काजल ये खिलने की चीज नहीं है जान चाह सकती है जानती हूँ और ये भी जानती हूँ कि तुम मेरी जान लेने आया हो क्या नहीं कहना क्या चाहती हो वही सच विदिन रात तुम्हारी आँखों में देखती हूँ वो सच, जो तुम कहना चाहते हो, मगर कहना ही पाते हूँ कौन सा सच? यही, यह तुम्हे अपनी जान से ज्यादा मेरी जान प्यारी है इसी सच ने तुम मेरी जान ले ली करण और मैं मर गई तुम पागल हो गई हो तुम गातल, मैं पागल जोड़ी अच्छी रहेगी ना मेरे ख्याल से हमें वापस चलना चाहिए अब कोई वापसी नहीं करन मैं यहां महवा की मजार पर यही कसम खाने आथी तुमारे सामने कि हमारे प्यार का अंजाम यह मजारे नहीं विवा की वेदी होगी मैं डूब के तेलो में मैं भूब के देखोंगी मैं डूब के शादे के बाद मैं मर जाओं तो हम नहीं कमारा नहीं मरना कमारा नहीं मरना साहिल पे बैठी के जर्या की दूफा लता नजारा नहीं करना कमारा नहीं मरना ये लाज का खूगट भोलूगी ये बात मैं सबसे भोलूगी ये लाज का खूगट भोलूगी ये बात मैं सबसे भोलूगी मेरे घर वालो चुप रहने का तुम उचे इशारा नहीं करना कमारा नहीं मरना चाचुट की पर सिंदूर मता चली से मेरी मां सजा मैं मर गई दो लेके मेरा नाम सूँ कुकारा नहीं करना कमारा नहीं मरना पानी में आग लगानी है इस दिल पर चोट भी खानी है पानी में आग लगानी है इस दिल पर चोट भी खानी है हसना है रोना है जीना है दिल खाम के गुजारा नहीं करना कमारा नहीं मरना हाँ हाँ दिलका अर्मान निकल जाए, तिर चाहे जान निकल जाए दिलका अर्मान निकल जाए, तिर चाहे जान निकल जाए ओ दुनिया वालों सुम्दा दिलों को जुदा खुदारा नहीं करना, कवारा नहीं मरना कवारा नहीं मरना कवारा नहीं मरना मुझे प्यार नहीं हो सकता, मैं प्यार नहीं कर सकता यह थोगा है, काव है अगर यह काव है, सब्रा है तो मुझे इससे लड़ने की जरुवत क्या है मेरे अंदर कौन है, जो मेरे के खिलाफ बगावत कर रहा है मेरे दिल नहीं पेरा दुश्मत क्यों बंदा जा रहा है, क्यों मैं उसे सब कुछ बता दूगा वो मुझ से नफरत करने लगेगी तभी तभी मुझे यह मुक्ती मिलेगी सब कुछ बता दूगा मैं सब कुछ मैं तुम्हारी जान का सौधा कर चुका हूँ मैं यहां तुम्हारी हत्या कर रहे आया था गरन, तुम भी जाग रहे हो हमें भी नीन नहीं आई शायद इसे को प्यार कहते है, है न? काचल, मैं तुमसे कुछ कहना चाता हूँ पहले पसीना तो पोचलो लगता है किसी से लड रहे हो मैं वो नहीं हूँ जो तुम मजे समझती हो हम जानते हैं क्या जानती हो तुम? प्यार सब बता देता है देगा चल यह नहीं भी प्यार है काचल, मैं तुम्हे कैसे समझाओ यह मजबूरी भी प्यार है यह इसे पढ़ लेगा मैंने इसमें अपनी सारी असलियत लेती है हमने तुम्हारी आखे पढ़ ली हमें कुछ नहीं पढ़ना काचल असली करन इस कागस में है करन हमारे दिल में है अब तुम भी कुबूल कर लो, करन कि तुम्हे हमसे प्यार है मुझे जो कबूल करना है वो सब इस काचल में दर्च है हम तुम्हारे मुँसे सुनना चाहते है नहीं, कभी नहीं अगर कुबूल नहीं कर सकते हो कि तुम हमसे प्यार करते हो तो लो अब तो तुम्हें अपने मूँ से कबूल करना ही पड़ेगा तुम्हारे इंकार में इतना जनून है, तो इकरार का आलम क्या होगा? तुम यहां से चली जाओ, काजल कहां कहां से निकालोगे हमें करण सीनी में जिस रफतार से गोली उतरती है, उससे ज्यादा रफतार से प्यार यह नफरत है प्यार से यह नफरत भी प्यार है यह नफरत भी प्यार है और रामाएंड जैसे गंत की रचना की बोलो सिया वरा राम चंदर की जैर करन तुम भी आ हात आगे बढ़ा अरे बंद वालो यार कोई हतकडी थोड़ी है हाँ पुतर यह तो हतकडी से भी ज्यादा मजबूत चीज आगी हतकडी नूम तुसी चापी नाल खोल सकते हो किसी कोई चापी ही नहीं इक दफ़ा बांद दियाना तो बंद गए यह मौलिभी कितने प्यारे चीज है देखने में तो सिर्फ एक रंगिन धागा है लेकिन इसमें कितने दुआएं कितने मिनतें कितने शक्ति भंदी है जिसके आतमे हमें बन जाए उसका कभी अमंगन नहीं हो सकते और उसके हाथों से भी कभी अमंगन नहीं हो सकते देखा Gajal अपने देश में हर चीज कमीनिंग है जो अपने आपसे लड़ता है वो हमेशा हार जाता है तुम ये जंग हार चुके हो, करण नहीं, हर्गिस नहीं तुम अपने आपसे जूट बोल सकते हो, करण हमसे नहीं ये जूट नहीं, सच है Look at me हमारी आखों में देखो और कहो के तुम्हें हमसे प्यार नहीं गाजल बोलो, करण गाजल, मैं मैं कुछ नहीं जालता जो तुम नहीं जानते है हमारी जूडिया जानते है तुम्हारे सिवा सारी कायना चांदते है तुम्हें हमसे प्यार है नहीं नहीं मैं कुमसे प्यार नहीं करता फिर ये कौन है जो तुम्हारी आखों से हम पर हल्की हल्की बुहार की तरह बरस रहा है। फिर ये कौन है जो हमें देखकर तुम्हारी रोम रोम में किरन की तरह भूट रहा है। फिर ये कौन है जो हमें छूने के लिए तुम्हारी उंग्लियों में तडप रहा है। वो जो भी है, रहे उसे खत्म कर दूँगा जिसे तुम खत्म करना चाहते हूँ, वो तुमसे बहुत बढ़ा है करन वो तुमसे ज्यादा ताकतवर है उसे पहाडों को चीर कर दूद के दर्या निकाले उसे तपने रेकिस्तान को अपने नंगे पैरों का महरम बनाया उससे टकराकर पत्थर भी तूट गए, वो आशिक है गरन, आशिक मुझे नफरत है उससे क्योंकि तुम्हें प्यार है हमसे कबूल कर लो, गरन, कि तुम हमसे प्यार करते है मर जाओंगा, लेकिन कबूल नहीं करूगा ऐसी कसम मतलो, जो तुमने पहाना सको दूट जाओंगा, लेकिन कसम नहीं तोडूँगा तो हमें भी इस नदी की कसम, हम तुमसे कबूल कर वाकर रहेंगी यह सोनी महिवाल की नदी है प्रेमियों के लिए इसका जल गंगा जल से भी पवित्र है आज इस जल को हम अपनी हतेली में उठाकर सौगंद खाते हैं अगर हमारी हतेली का जल गिर जाने तक तुमने कबूल नहीं किया तो हम समझेंगे हमारा प्यार जूटा है हम इस नदी में कूटकर अपनी जाम दे देंगा इस जल की एक एक बूल में हमने अपनी एक एक सास रख दी और जब तक यह जल हमारा हतेली पर है हमारी जान हतेली पर है करह जब पर हमार के एक लान है कर दो यह जब हमारी जितम शे लड़ समय प्यार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार् जाण, हो मेरी जाण, जाण, हो मेरी जाण, मेरी जाण मेरे सीने में तरोर, घरके, तरसीने में पिरोर, अलग अलग अब जीना है मुश्किल मरना है आजा जान, मेरी जान, मेरी जान चुप रहके खामोशी से मैंने तुझे बुकारा भी कभी कभी इन आँखों से मैंने किया इशारा भी मेरी जारे मैं नहीं समझी मैं कैसी नादार जान, मेरी जान, मेरी जान, मेरी जान जान, मेरी जान, मेरी जान हुआ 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 है हुआ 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 हु दोग मुझे पहचाने में तेरी पहचान बनोगी तुो मेरी पहचान जवाँ, तुो मेरी जवाँ, जवाँ, मेरी जवाँ इस दुनिया की नजरों से हमको दूर निकलना है लेकिन दुझ तो याद रहे हाथ पकड़ कर चलना है इस दुनिया की नजरों से हमको दूर निकलना है लेकिन दुझ तो याद रहे हाथ पकड़ कर चलना है यहां तलक तो ठीक थागे रस्ता है अंजान जान, मेरी जान जान, मेरी जान, मेरी जान अलग अब जीना है मुश्किल, मरना है आपान जान, मेरी जान जान, मेरी जान, मेरी जान जान, मेरी जान, मेरी जान जान, मेरी जान जान, मेरी जान Altyazı M.K. मैं तेरी जाँ, तेरी जाँ मेरे खंजर मेरे सेने में भत्यारा आशक हो गया नाइ नागेंदर नाइए अब काजल की मौत एक हाथसा नहीं इंतकाम होका, इंतकाम कालू, ओ कालू तेरे को दूदु निकाने के वाथ से बोला था दूदू दूदू अच्छा दूदू दूदू निकाने है अंदर दूदू अंदर दूदू इसके अंदर दूदू जी बापू तू अंदर क्या कर रही है वो क्या है न बापू, मेरे सुई है न सुई, वो गुम हो गई है कमाल चुठी लट की है आपजिती बिलकुल अपनी मापे गई है इसकी तो चीज़े गूम होती है औऊ तो चात्छा राते खुद ही गूम हो जाती सुई हो गई है ताले हराम सादे तेरे को छोड़ूगा नहीं, अब एक कबाब में कि फैक्चर हड़ी, सालावा टेप रिकॉरडर, ये तेरा असली बाब है क्या, मेरे को तो बिलकुल नहीं रखता है, इसको बाद में नहीं पढ़ता, तो अलजा, आजा, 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 उसकी आखों में एक आशिक का दिल चाहिए, जिजा जी, दिलावर सहरत पार का अतंक वादी है, उसके राश्मकार में इतने कटल, इतने डाकल, इतने रेख के केस दर्जा है, क्योंसे आदमी नहीं, दिलिंग मशीन कहते हैं, दिलावर, मौत और दिलावर बता कर नहीं आते, काम, काजल की मौत, केमत, जो तुम चाहो, जी, जाजी कराने, वो भी बड़ेगा, कुम पराओाज कर रोचिता है, वो तुम खएखलाओं अर्णावाँ खाता है, काम हम थाजय, उाहाँ के बड़ेगाराओं अर्दाटावाराओं इतने कर दिलावराओं फसक्तार वर देपकश, वो उजा हैं फसे में दिलिया आपकलापके वो भी खएख़, कि वो खेख़ सागर से धर्दी, धर्दी से पर्बद, पर्बद से उचा गगर्द, उचा गगर्द से आप नहीं कोई, एक रब दूचा सजन। सागर से धर्दी, धर्दी से पर्बद, पर्बद से उचा गगर्द, उचा गगर्द से आप नहीं कोई, एक रब दूचा सजन। रब से सजन से जूत नहीं बोलना, और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना हा, हाा, हा, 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 हा liber किसी से जर्दिन तोचा से उचानकिन सावन की गार साचर के साथ में बुल रचेनी साव साव बोलो क्या में पजेनी साव साव बोलो क्या में पजेनी में बैखे दिल पर बैखे चान नरवल मेरी कौन है वो कौन है बोलो से दिला जीना उसका नाम नहीं बोलना और किसी से दिल का भेब नहीं खोलना किस प्यारे की आगे सुनो कुद से कहानी जो बन में आई किसकी जवानी शर्मी लेकार हस्तान चान उसकी निशाने तू तो नहीं वो लगी दिवानी यू भूर की देखो मेरी औरना और किसी से दिल का भेब नहीं खोलना रब से सजन से जूत नहीं बोलना और किसी से दिल का भेब नहीं खोलना ये मोसम है गीतों का मनमीतों की प्रीतों का आज के दिन का मेला है कल पानी का रेला है जाने क्या ले जाएगा जाने क्या दे जाएगा चल ओ धोली धोल बजा कब क्या होगा किसे पता झाएगा पakली तर ये जाएगा किसी का वेगा क्या आएगा ये जाएगा जाएगा ऑेवसर सबस्दंदी living वेधाओा पाने की जाएगा प्रल इ सया में Ge волस अ क्यागा के मैंदका पाने काitus झाल, आपल, घाल, आपल, जाल, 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 जाल! ठीचुह ऩॉ वा, डीचुह जो, वा, अरिकुह अचार, वाक ठीचुह श्मू से दोने बहुализ दोतनी भै essayer猩, जोड़े से स्वार्शार, एकि जन्दूबोacer represent 16- 차량 भाइजस राख दो projet. क्यानत हो गया है अरे पर क्या हुआ कुछ बोलो तो सही काजल मेल में गे थी, वहाँ गोलिया चल गए गोलिया चली मेरी.. मेरी काजल चीक तो है काजल के कहीं पता ने चाद रहा है भा वो भी लापता है वो भी लापता है? हव, हव तुम होसरारा कुमे आराओ। गजेज आर! इज़ एंसे प्राओंगे अगवारा र्राओंगे। काजल को कुछ नहीं होगा दादू, काजल तो मासूम है, और मासूम की तो भगवान रक्षा करता है यह क्या क्या करें? अमारी हादर नहाद चला लिए हत्यारे के हाद थे, अच्छा हुआ चल गए इनके साथ मैंने अपने सारे पिछले कर्मों का दास अंसकार कर दिया हत्यारे के हाद, यह तुम क्या कह रहो कर, कैदल के सब जूट है यही सच है, यही मेरी असलियत है, अगर आज तक है पाया तो फिर कभी नहीं कह पाऊंगा मैं तुमारी हत्या करने है था Uhr, रखवाला कातल नहीं हो सकता वह एक फरेद था, तुमारे करीब भाँचने कस अशली मकसद तुमें कतल करना था क्यूं करन क्यूं, हमसे तुमारी क्या दुश्मणी थी ना मेरी तुमसे कोई दुश्मनी थी, ना तुम्हारी मुझसे, ऐसे लिए थे मैंने हमें यकीन ही होता, हमें बिलकुल यकीन ही होता आखिर इसकी क्या जरूरत थी? जरूरत? सिंदगी जब सब रास्ते बंद कर देती है तो किसी भी क्यों का जवाब नहीं रहता सिंदगी ने मेरे लिए भी सब रास्ते बंद कर दिया थे नहीं क्या कर दो अब इसमें क्यों बढ़ते हैं? ये मारे मेरी देखे भाई, समयने की कोशिश कीजिए अगर हम इने यह रखते हैं तो दूसरों की जिंदगी को खत्रा पैदा हो सकता है इने छूत का बेंकर रोग लग चुका है इनकी सेहत के लिए और दूसरों की जिंदगी के लिए इने अस्पता ले जाना ज़रूरी अच्छा होगा आप इनसे अलगे रहें वरन्ह आपके जंदगीएं को खत्रा हो सकता है यह जंदगी भी तो इसी की है मेरी दुनिया मेरी मा से ही शुरू होती और मेरी मापर ही खत्न हो जाती मेरी परवर्ष के लिए और खुद सखमों का जहर बीती रही मेरी उम्रों उसके चेरे पर चुरियां बनती गई वो मेरे लिए बड़ी-बड़ी किताबे लाती ताकि मैं पढ़ लिखकर बड़ा आद मी बन सकूँ लेकिन उन किताबों को करीदने के लिए वो हर तकलीफ, हर मुसीबत पर दाश करती रही तुझाने कबसे बिबार थी, लेकिन उसना मुझे कभी पता नहीं चलने दिया कहीं कोई ईश्वर था, जिससे सब पता था जो ये सब देख रहा था, फिर भी चुपता थीरे थीरे सखम नासूर बन गए, और ईश्वर देख दाए मा, मुझसे पताश नहीं होता बैठा, मुझे मार क्यों नहीं दालता भगवाद ऐसा मत बोल मा, तु चल्दी ठीक हो जाएगी अई शिरा मुझे भाई साब, भाई साब डॉक्टर साब कर आएगे, मेरे गोले मानू सिस्टर, क्या है मुझे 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 मिल जाएगी और तुझे भी मुझे मुझे बहुत मांग रही थी, ता मैं उसे बहुत दे सकता था नहाराम उनको जो विमारी लग चुकी है, उसका इलाज बहुत महेंग है अगर अपनी मा की जिंदगी चाहते हो, तो वो एंजेक्शन ले आओ, जिसे तुमारी मा के दर्द को चुटकारा मिल सके इंजेक्शन मेरी माँ की जान बचा सकते थे लेकिन इंजेक्शनों के लिए चाहिए था पैसा बहुत सारा और बहुत चंद जब ना तो तुमारे बड़े बापा की नौकरी दे सकती थी और ना ही मेरे आधर्श इधर दर्द परदाश्ट से बाहर होता जा रहा था और जिस दिन दर्द परदाश्ट के उस हद से गुजर गया जिसे मा कहते हैं मेरा इश्वर मर गया और जब मेरा इश्वर मर गया तो मुझ पर इंसान बनने की सिम्मेदारी भी नहीं रही और मैंने अपने हाधर, अपनी इंसानियत, अपना इमान बेज़ कर तुम्हारे दुश्मनों से तुम्हारी जान का सौधा कर लिया मैं तुम्हारी मौत बन कर रहा है था लेकिन तुम मेरी सिंदगी बन गई मैंने कादिल को मार दिया काजल अरे का दिल को मार दिया अब सिर्फ करन है जिसकी सिंदगी का एक ही मकसद है तुमारी सिंदगी की इफासद मैं तुमारे दुश्मनों को एक एक करके खत्म कर दूगा तुम्हें जिसे खत्म करना था तुम कर चुके अब तुम किसी को भी ने खत्म करोगे किसी को नहीं हम दोनों बड़े पापा के पास जाएंगे हम उने सब कुछ बता देंगे बड़े पापा को अपने दुश्मनों से निपतना आथा है करन ये दुश्मन कोई और नहीं पहा ऐने सब करें लो और रहाएंगे हम ऑने खिर मेंगे किसी ने तुम्हें पत्थर से तेवी बनाया, यह दिया मेरे करन की इसास है मा, यह दिया पुछ गया, तो मेरे आस पुछ जाएगी किसी देह आसे पुछ जोगी धाएगी हिर्थ किसी तेवी अ किसी ने बनाया यह दुछ जजएप हिर्थ गटार गचारर! गारर! करें, करें, तुम ठीको करें, तुम ठीको, तुम ठीको, तुम ठीको यह तुमने क्या किया? मैंने तो तुम्हारे प्यार की महंदे अपने हाथों में रचा ली काजल, आप हमें कोई चुदा नहीं कर सकता, कोई नहीं भाई साथ, क्या हो गया भाई साथ, काजल का कहीं पता नहीं मेरी बच्ची को कुछ नहीं होगा करन का कुछ पता चला? ना मेले के बाद उसका भी कुछ पता नहीं चला वह सकता है काजल को बचाने के लिए उसके पीछे गया हूँ वैसे पलीस च्छानवीन कर रही है पहरो सेंग करन को रखा कहा था? वहां आउटोस में रखा था जी एक मिनट मेरी पच्ची और कातिल के हाथ में काजल, काजल पुलिस रुक जाओ आप लोग आवे ही ढून रहे थे न? श्लीस हमें मेरे बड़े पापा के पास पहुचा दीजिए बाद जाएए वहाँ 흥िए फंग्तास्टिक खुक्ष कर खीए! खाचर! खाचर्ण ini वंच पख्चिक सु एलाओ हहहा hour 이유 असार गरो गय जनाओ भरस्अधाई टव सबकोना के बातै करें ऊstroे बातै कि अस्तुडारों एहर लोजों नियुक है! But고rafic! ाई हम प्रेप्टर! हाँ! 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 घजुँआ। कर दो कर दो करें अप तरी लाश हो आ ले करूगा हर शबसे गो जो ओाyy? च्पान दोर आख! चLAY में पसक हुआत पस्परिय कर चीड़. आख पसके हुआत दिकर पसंग si פה त MALEस्ति Count? वर धासक!.. वर अ Kab worth I! याउ् Eeeh, Eeeh छाओव़ भजाओ़ ह completion बम्र्ण अऐराओव Yeeh ल Bud त न पूआप tomorrow बजीए इसाफ GAY tuck GAY old GAY old GAY all कर दोलिकरन में का शोन हो चुछ हम लालग का सब सर, हमने इसी जगह पर आखरी बार करण को देखा था, हमारे आदमियों ने इस पर गोलिया में चलाई, मगर वो भाग निकला और मेरी बेटी काजल? काजल तो उसके साथ नहीं थी सर, सर, क्या है? हरीपूर ये लाके के जंगल में एक लड़की की लाश मिली कहा है? सर, लाश उस तरफ है सर, कहीं है आपकी? नहीं! मेरी काजल जंदा है पर यहां से तरई के जंगल शुरू हो जाते हैं और बीच में ये सतलूज दरिया चारों तरफ खत्रा ही खत्रा है और उपर से जंगली जानवर मुझे तो फिकर उस जानवर की है जिसकी जकड में मेरी बच्ची है मैं अपनी बच्ची की तलाश में खुद जाओं हाई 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 है अत लग घी है हमारी बच्ची को हमने जैसे सुना के वो वकमी बा Bowdonam हमारी बच्ची को अगवा करके ले गया है तो हमसे निवाली गले से नहीं उता जान में कौन सिसूप गड़ी में वो рядом को रखाता भाई साब ने भगवाशा जाने वो हमारी फूल जैसे बच्ची के साथ क्या क्या कर रहा होगा ना स्वीता तू फिकर मत कर भेहना एक बार वो हराम ज्यादा मिल जाए तो बड़े जीजा जी उसको देखते ही गोली से उडा देंगे गाजल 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 कल… गईजाए वूव कि अजय को जाएं इस प्यार की आख मिचोली में चल पुझे बिठा के ले जाएं मैं धोने नोकी जोली में हम ऐसे करेंगे प्यार की दुनिया यार करे हम ऐसे करेंगे प्यार की दुनिया यार करे यो जीए मरेंगे यार की दुनिया यार करे यो जीए मरेंगे यार की दुनिया यार करे यो जीए मरेंगे यार की दुनिया यार करे क्यार समंदर से कहरा सब लोग कहते हैं किसी दुश्मन को भी ना लगे ये रोग कहते हैं हम से महले कितने इस प्यार के मारे इस इश्द के दर्या में बस डूग गए सारे कर जाए इसे हम ला की दुनिया यार करे कर जाए इसे हम पार के दुनिया यार करे यो जीए मरेंगे यार की दुनिया यार करे हुआ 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 है इक दुझे के दिल पे हम नाम लिख डालें अपनी प्रेम कहानी का अंजाम लिख डालें इस प्यार में सारी दुनिया तो कर ले बाते दो चार के दुनिया याद करे यूची ये मरेंगे यार के दुनिया याद करे हम ऐसे करेंगे प्यार के दुनिया यार करे यो जी ये मरेंगे यार के दुनिया यार करे यो जी ये मरेंगे यार करे अजल अजल अड़े पापा आव बेगा आव अपकी बडे पापा के पास मेरे भी जानते हुए कि भागने के लिए मेरे पैरों के नीचे समीन नहीं है मैंने ये जुर्म किया है और मेरा जुर्म मेरी मुहबत है नहीं तेरे जुर्म की सजा सिर्फ मौत है मौत के साथ सिर्फ सिंदगी खत्म होती है मुहबत नहीं इसकी मौत आपकी भी शिकस्त होगी आप जाले लए लीविटि उती रॉतित आठीर है लोस्त बीलेन को खेंड़ डिड़ा और बड़े जिर्याजी को छोड़ दे गया आप ही तो उसे रखवाला बना कर लाए थे ना भाई साथ जिन्दगी में पहली बार सूर्य देव सिंग ने धोका खाया है एक बार वो मेरे हत्ते छड़ जाए मैं उसकी रग रग से उगलवा लूँगा कि किसके कहने पर वो मेरी बच्ची को मौरे की तरह इस्तमाल कर रहा है क्या होता जिजाजी अगर करन सूर्य देव सिंग के हत्ते लग जाता और बता देता कि काजल के कतल के पीछे हम लोगों की साजिश है दूरिये देव सिंग हम लोगों को नहीं छोड़ता आप बरबाद हो जाते, आपका सत्या नाश हो जाता आपके सारी उवीदों का पानी पिर जाता जी जाजी दूरिये देव सिंग पहले आपकी फिर हमारी छोटी छोटी बोटिया करके कुत्तों को खिला देता जिला जी यह सोचकर मेरी घड़े-घड़े पन्वारी जब औरत बाजी खेलती है तो उसके हाथ में जितने पत्ते होते हैं न उतने ही उसकी आस्तीन में मैं तुम्हारे लिए एक तहफालाई हूँ करन की मा जय जय वा दिधी वा तुमने तो कमाल कर दिया आप कह रही थी न कि मेरे बेटे ने मुझे बुलाया है कहां है करन आपका बेटा जहां भी होगा यहीं आएगा जरूर आएगा जिन्दा या मुर्दा क्या किया है मेरे बच्चे ने उससे कोई कोई खलती हो गई कैसा वो तो बच्चा है अगर उससे कोई खलती हो गई हो तो मैं मैं उसके तरफ से माफ ही मांगती हूं साब उसे माफ करती है लेकिन उससे कुछ मत करेगा देखिये साब आप आप लोग तो बड़े लोग है बह परिचारब, मेरी कोग की बत्दसी भी, जिंदगी भर साय की तरह उसके साथ रहे, नहीं साहब, बख्ष दीजे, मेरे बच्चे को कुछ मत करिये, आपको चाहिए तो मेरी जान लेनीजे, लेकिन, लेकिन मेरे बच्चे को बख्ष दीजे, ना गिंदर, काजल, यह दरिया हमें अमारी मंजल तक पहुचा देगा, फिर कोई खत्रा नहीं, चलो, हमारे हमाले करदे करण, किसी कीमत पर नहीं, हमारे खिलाफ तेरी ये बगावत, तेरी मा की मौत की बजए बन सकती है, वो हमारे कपजे मैं है, देखा काजल, तुम्हारे अपने ही तुम्हारी जान के दुश्मन है, इतना बड़ा धोका, मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती थे, चलो करण, हम बड़े बाबा को सब कुछ बता देंगे, नहीं काजल, मेरी मा उन अत्यारों के कब्से में है, जब तक मैं अपनी मा को छुडाने का कोई रास्ता नहीं ढूंड लेता, तब तक तुम्हे और मुझे, अपनी सुबान को बंद रखना होगा, और सीने पर पत्थर, पापाजी, तागेंदर, किसे की आई हाल मेरे लालका, इतना सारा खुन, मेरे भूल जेते बच्चे पर इतने सारे सखम, तागेंदर, करन पापाजी, हराफ जादी, मैं तरी जान ले लोगी, और जालोगी तुझे, तेरी बिटे ने मेरे बिटे का ये हाल बना दिया हा, एक एक सखम के पत्ले, सो सखम लगाए तेरी बिटे बच्चे पर, ना ना, ना, इसका बिटा आएगा, तो उसकी आँखों के सामने, इसके दुनों हाथ काट देंगे, गुट्ले तोरकर इससे आप पाहिज बना देंगे, गली के कुछले हुए कुट्टे जैसा हाल कर देंगे इसका, इतना तरपाएंगे, इतना तरपाएंगे, कि इसका बिटा, इसकी मौत की भीख बंगेगा, तुम मेरे करन को नहीं जानते, अगर उसने मेरे जिसम पर एक भी खरोच देख ली, तो कयामत से पहले कयामत आ जाएगी, उसके खौफ से मौत भी तुम्हें पना देने से इंकार करतेगी, इसे बस मरने मत देनो, बाकी जुबान खुलवाने के लिए जो चाहो कर सकते हो, बाकuju – पहुच्ची कर पतते हैं जो वliारह टाएटते हैं। कर विज चुम्हे मेरे जुम्हें कि उडेएपकों me semester है, मेरे हल्गतों मेरे मरे घपची के तुम्हें मेरे खasına रया हैं। आसु कायरों के गहने होते हैं गाजल, मेरे उतार कर बैग दो हम तुम मिसालत में नहीं दिख सकते करा, तुम बोल क्यों रही देते मेरे जखमों को सुबान नहीं है क्यों यह समसहर है, यह सब सहते रोके सहना पढ़ेगा गाजल, सहना तो पढ़ेगा मेरा पयान मेरी मा की मौत का फर्मान बन सकता है मेरी मा की जिन्दगी से ही मेरी जिन्दगी है और मा की जिन्दगी के लिए अगर मुझे अपनी जिन्दगी भी देनी बढ़े न तो दे दूगा अगर तुमें कुछ होगे नकर तुम्हारी का समय बूल जाना नहीं पड़ली, यह सिर्फ मेरा ही नहीं, बलके तुम्हारा भी अम्तिहान है, मेरी तड़ब देखकर तुम टकमगा मच जाना, हम दोनों की खामोशी में ही मा की जिंदगी है, बस एक बार मैं इन सलाखों के बार हो जाओं, और अपनी मा को बचा लूँ, फिर मैं सारी दुन किसे की, किरो, बड़े पापा, किरो गजल, खम जरूरी है, मुहाबत के पसाने के लिए, दिल है आने के लिए, और जान जाने के लिए, और जान जाने के लिए, जन गई दिल आया, शीशा पसर से तकराया, शीशा तूट गया, शीशा तूट गया, जन गई दिल आया, शीशा पसर से तकराया, शीशा तूट गया, शीशा तूट गया, जन गई दिल आया, शीशा पसर से तकराया, शीशा तूट गया, शीशा तूट गया, जन गई दिल तूट गया, शीशा तूट गया प्यार किया दुख पाया, शीशा पथर से टकराया प्यार किया दुख पाया, शीशा पथर से टकराया पथर तूट गया, पथर तूट गया जान गई, दिल आया उमारी आपो में आफिदा करके, क्या इस गयब में आमारी पराई है, क्या इस गयब में आमारी खुशी है, बसकर बच्ची बसकर क्या आपो में आपित एके को जाफिज पड़के, जाफ्त तुद दावटलो क्या तो गाते. दर्द के मारे गम नहीं मिलते इतने किसी को गम नहीं मिलते दर्द के मारे गम नहीं मिलते इतने किसी को गम नहीं मिलते दर्द में दिल कड़ पाया मैंने रूठा यार मनाया तो रख रूठ गया तो रख रूठ गया प्यार किया तुथ पाया शीशा पथर पे तकराया तूठ गया पथर तूठ गया जान गई दिल आया जान गई दिल आया भाई साथ वो मर जाएगी भाई साथ तो क्या मैं उसे जीते जी आग में जोग दूँ आग में तो जली रही है भाई साथ वो पागल हो गई है रुठमनी अंधी हो गई है वो उसे दिखाई नहीं दे रहा है कि उसके चंद दिनों का जिनून उसकी सारी जिंदगी को तभा करके रखतेगा उसकी जिंदगी करन है या आप भी नहीं देख पा रहे हैं तुम काजल की पैरवी करने आई हो या मुझे नसीरत देने मैं पुलिस कमिशनर सुरीदर सिंग में काजल के बड़े पापा और अपने भाई साब को धुनने आई हूँ काजल की एक सिसकी से हविले की बुनियादे हिल जाते थी उसके हर एक फर्माईश आपके लिए हुक्व हुआ करती थी और आज उसके आउसों का सैलाव आपके कलहे पर दस्दर दे रहा है और आप खमुशे आउसों दलील नहीं होते रुखमनी अगर इसी तरह आउलाद के आउसों से पखर कर हर माबाप अपनी आउलाद की बेल अगामजित के सामने अपना सर चुकाने लगे तो हम सिर्फ एक आवारा नसल पैदा करने में काम्याब होंगे जिम्मेदार इनसान नहीं काजल आपका खून है भाई साब लेकिन आज मुझे लगए है कि आप मुसे समझा ही नहीं अपने खून के साथ मुझे क्या सुलूप करना है इसका सबक मुझे तुम से लेने की जरूरत नहीं आपको जरा भी ऐसास नहीं कि करन पर पढ़ने वाली हर चोट काजल के तुकड़े तुकड़े कर रही है और काजल तूट जाएगी तो आप भी साबुत नहीं बचेंगे पहाडों को तूटने का खौप नहीं होता जी हाँ शायद इसलिए पहाडों को आउलाद नहीं होती रुकमनी तुम अपनी हैसिय से बाहर जा रही हो अपने मुकाम को पहचानो और अपनी जबान को लगाम दो इस घर में तुमारे लिए सिर्फ फर्ज है हक नहीं मैं तो भूली गे थी कि मैं मैं इस घर की एक नौक्रा नहीं हूँ ये भी भूल गे थी कि नौकरों का कोई रिष्टा नहीं होता अच्छा हुआ अपने याद दिला गया मैं अथ्रे साल इस घर में नौकरी करते रही मगर कभी अपना मौबजा नहीं मांगा लेकिन आज मांगते हूँ ठाकुर साहब आज मैं अपना हफ मांगते हूँ काजल का प्यार मेरे जूली में डाल देजी तारीफ बदल सकती है रुपने लेकिन काजल की किस्मत एक मुझरिम के हाथों कभी नहीं रिखी जाएगी कभी नहीं तो आप भी सुन लिजी ठाकुर साहब अगर काजल के किस्मत में एक मुझरिम है तो आप उसके किस्मत बदल नहीं सबते हैं और मैं क्या हवलदार काजल जैसे तेरी बच्ची वैसे मेरी बच्ची रोईत जैसे मेरा बच्चा वैसे तेरा बच्चा इन आसूं को तो काजल की बिदाई के लिए बचा के रख रोशलाल तूने मेरी लाज रख लिया लो और सुन लो अरे दोस्ती में लाज वाज नहीं होती अब तू जा और शादी की तयारी कर एक बार तो हिस्से पूछ लेता पूछ लो रोईतर तुझे कोई इतराज तु नहीं है बला मुझे क्या इतराज हो सकता है दादू दोस्त अगर हम सफर बन जाए इससे बड़ी खुशी की बाद क्या हो सकती है हम ये शादी नहीं करेंगे मैं वचन देकर आया हूँ आप अपनी मजबूरी को हमारी मर्जी नहीं बना सकते बड़े पापा काजल मैं तेरी आंकों में बगावत देख रहा हूँ ये बगावत आपके उसूलों के महरबानी है ये बगावत हमने आपकी खैद से कमाई है बड़े बड़े अलफास बोलने लगी है लगता है मेरी बच्ची बड़ी हो गई है जब बड़े बड़े न रहे तो बच्चों को बड़ा बनना पड़ता है बड़े पापा चन्द ही दिनों में उस हराम खोर ने तुम पर कौन सा जादू कर दिया है वो जादू प्यार है जिसे समझने के लिए उसूलों की बुलंदियों से नीचे उतर कर अपनी ओलाद के दिल में जाकना पड़ता है तो क्या आज मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं रहा क्या इसी दिन के लिए मैंने अपनी एक एक रात आँखों में कारती थी ताके एक दिन मेरा ही खून मेरी आँखों से टपकने लगे क्या इसी दिन के लिए मैंने अपने बेटे और बहु की मौत के बाद भी जिन्दा रहने की इम्मत की मुझे अच्छी तरह से याद है वो मनूस रात जब मुझे मेरी बर्बादी की ख़बर मिले थी कि दुश्मनों ने मेरे अरून और गीता को जहर दे दिया है अरून! प्ताजू === अरू़ ! ीदी अरूूल! अरूंवेड जलेदे! अर्वाबलेदे! अर्वाबलेदे!? उलेदेजिव.. मलुड़ेड़ जलेदे। अर्वाव! ाूल! ाूll! ाुल! बाभ़ज़! इीवटर! बाभ़जी! इीवटर! बाभवजी! तेरी बच्चे तो भी तुनी होगा सुनिये क्या हुआ सॉरी, हम मा को तो नहीं बजा पाए लेकिन यह आपकी पुती मैंने अपने आसुओं को तेरी मुस्कराटों से पोच दिया मेरे अरुन और गीता की मौत के बाद मेरी एक दुनिया खत्म हो गई थी लेकिन तेरे नन्ने नन्ने हाथों के साहरे मैंने एक नई दुनिया नई जिंदकी शुरू की और आज उन्ही हाथों ने मेरे मुह पर कालक पूत दी जिन दूद मुए होटों को मैंने बोलना सिखाया था उन्ही होटों ने मेरे खिलाब वगावत की आवाज उठाई अरुन और गीता के साथ मैं भी खत्म हो गया होता तो आज मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता बड़े बापा बड़े बापा मैं आज ऐसास हुआ कि हमें एक मुस्कान देने के लिए अपने कितने ही आँसों के समंदर पा दिया हम तो ये बूली गए थे कि आपकी जिंदगी हमसे शुरू होती और हम बरिक अत्म होती है आपकी खुशी के लिए विवा की वेदी दोगी हम सूली पे बीचट जाएंगे बड़े बापी आप जिससे कहेंगे हम उससे शादी करने को तयार है हमारी एक वर्याद है बड़े बापा इसे हमारी शर्त मत समझे कन्यादान की तर ऐसी पे एक दान समझकर हमारे आचल में डाल दीजी बोल क्या चाहिए तुझे करन की रहाई यह ना मुम्किन है करन भेक असूर है बड़े बापा चाहे आपको इसका यकीन हो या नहीं हमें है करन की रहाई हमारी पिताई है आपकी चौकर से हम पिर कभी कुछ नहीं मांगेंगे बड़े बापा कुछ नहीं यह रास्ता तुझे गुम्नामी के उन अंधेरों तक ले जाएगा जहां से तु कभी भी लौट नहीं सकेगा वो अंधेरे ही तेरी आखरी पना होंगे जा अपने मन्हूस साय के साथ सरहत पार कर जा मेरा साया काजल की परच्छाई है कमिशनर सहब मैं अकेला नहीं जाँगा शुट अप काजल का ख्याल भी तेरे लिए जुर्म है तो खुश नसीब है कि तुझे जिन्दगी मिल गई दुआ करना कि फिर किसी रास्ते पर सूरिय देव सिंग से तेरी मुलाखात नहो मेरी मन्जिल काजल है कमिशनर सहब मेरा हर रास्ता काजल तक पहुचता है करन को आप मौत के हवाले कर सकते हैं लेकिन काजल से दूर नहीं काजल किसी और की जिन्दगी बनने जा रही है काजल ने खुद तुझे अपनी जिन्दगी से निकाल दिया है मुझे यकीन नहीं तो जा खुद अपनी आँखों से देख ले जो कुछ कप इस्टर साब कह रहे, खेतो कि वो जूट है बोलो गाजल, बोलो कि वो सब जूट है, बोलो गाजल, बोलो हमने तो अपनी जान रख दी थी तुमारी हतेली पर और तुमने इसे मेंदी से बदल दिया अरे अगर धड़क नहीं चीननी थी, तो इस पत्थर को दिल क्यों दिया धोका दिया है तुमने मुझे मैं तुम्हे कभी बाफ नहीं करूगा, कभी नहीं नहीं तेरा, नहीं तेरा कोई दोशी दोशी मत होती है तुमारी नमस्कार भेंजी, नमस्कार नमस्कार, बहुत-बहुत मुबारक हो आपको आपको ही मुबारक है राजिशानियों अस बनवारी नहीं आए देखिये न, आशकल की बीवें कैसी हैं अभी फोन आया था के बनवारी के साथ वो ब्यूटी सलोन गई है अरे बेटे, हो क्या गया तुझे? यहां तो लोग इंतजार कर रहे हैं तेरा आ बिलकुल दादो, एक बहुत ही अमर्जनसी केस आगया है, जैसी खताब होता हो अरे बेटे, मगर शादी भी तो इमर्जनसी केस है की आपे काम कीजे पंडित को हर पांच-पांच मिनिट में 100-100 रुपे के नोट देते रही है मैं जल पहुशता हूँ अरे सिंहिते कम फूल क्यों लाए हो भई हमारी फूल जैसी बच्ची की शादी हो और हमें सारे शहर के फूल चाहिए अजी वो कमश्णर साब ने कहा था कि वो कमश्णर साब ठेरे ना वो हम भी तो काजल के छोड़े दादा है लो और फूल लेओ और सारे मंदब को सजाद हो चला विशंबर को देख रही हो रुकमनी भाई आखिर भाई होता है खुछ दिखाई दे रहा है आप तो खुश है ना क्यों मैं तुम्हें खुश नहीं दिखाई दे रहा हूँ शायद आप यह सूच रहे हैं आप कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं ना तुम खलत सोच रही हो रुकमनी सूर्य देव अपने लिए गलती कर सकता है काजल के लिए नहीं क्योंके काजल का भविश्य ही मेरा भविश्य है और फिर रोयत एक ऐसा लड़का है जो काजल के बीते हुए गिरौने पलों को माफ कर देगा वो काजल को बहुत खुश रखेगा अरे पानी लाओ जल दे रोशन पानी लाओ पड़िया रोशन क्या हुआ यार देनिस रोशन की रोशनी ले गए या बाई साथ बाई साथ अभी अस्पदाल से फून है था कि रोई को कुछ गुंदे अगवा करके ले गए वह कुछ सा और रॉखमाएं नागंदर को दोलने के लियुकल दिया सबस्टकीर यह संब रोहित को अगवा करने में करन का यह हाथ और यह सकता है ये कीला था ये कीर्णत की पसंद ये कीला था काजु पसंद वा जीचा जी हूस क्या प्लान बनाया है नंदर के हाथ तो रोहित को अगवा करवा दिया और इल्दाम लग गया करंग पे जैजे इधर मैं रोहित की जिन्दगी को मौत में बदल दूगा और उधर तुम हर खुशी को मातम में बदल देना एकी छटके में सबका काम तमाम आज हमारे खिलाफ सबसबूत खातम जैजे बन्वारी जैजे बहुत अच्छे मौके पर आए तेरी मां कहां है बन्वारी आविंदर मिल लेना मिल लेना लेकिन उससे पहले तुम्हें हमारा एक छोटा सा काम करना होगा नीचे कोठी में एक आदमी बंद है जिसे खत्म करने में तुम्हें खुशी होगी इस रिवॉल्वर के अंदर उस आदमी की मौत बंद है और तुम्हारी मां की जिन्दगी एक बार मैंने तुम्हारे साथ किसी की जान का सौधा किया था तुबारा नहीं करूँगा करोगे, करोगे बड़े खुशी से करोगे एक तुम पर एक कतल उधार है दो अपनी मा की जिन्दगी बचाने के लिए जब तुम एक सौधा कर सकते हो तो जै जै तूसरा भी कर सकते हो नमबर तीन आज सारे महरे हमारे हाथ में है जै जै जीजा जी का सुन्दर नगर हासे करने का सपना जो आज से अठारा साल पहले काजल के माबाप को जहर दे कर मारने से शुरू हुआ था आज पूरा हो जाएगा तुम्हारे सामने सिर्फ एक ही रास्ता है जो उस अंधेरी कोठ्री तक जाता है जै जै तुम्हारे सामने के लिए पेजा गया है क्यों किसने पेजा है तुम्हें बहना मेरी किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है उसी से जिसकी रचाई गई ये सारी साजश है विशमभर विशमभर? हाँ कमिश्णर साप की आस्तीन का साप जिसने मेरी मजबूरी का फाइदा उठा कर मुझ से काजल की हत्या करवानी चाही और अब मेरी माँ की जिन्दगी के बदले मेरे हाथों तुम्हारी मौट चाता है क्या इतफाक है वहां काजल विवा की वेदी पर मेरा इंतजार कर रही होगी और यहां मैं मौत का इंतसार कर रहा हूँ खाजल, आज खाजल से मेरी शादी है यानि के मेरी मा की जिंदगी की कीमत खाजल का सुहाग है तो तुम मेरी जान लेलो करन तुम मेरी फिकर मत करो करन खाजल को सुहाग तो कोई और भी मिल जाएगा लेकिन तुम्हे माँ कोई और नहीं मिलेगी खतम करतो मुझे बार डालो मुझे मैंने तुम्हारा काम कर दिया अब मेरी माँ को रिया करतो मैंने जूट बोलाता अब तु भी मरेगा और साथ में तेरी माँ भी ना करने ना इसमें एक ही गोल इती ठेट चल चुकी धून दो साले को कर दो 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 पॉस्त को सामने दिखकर कैसा लगा हाँ यह पास्थाद माँच करोड़ मार निकल हराम सादे तूने बहुत सी लाशे जलती हुदे कियोंगी लगिन आश अपनी मा को जिन्दा जलते हुदे मा अपन्दा यह दर्वादा हमारी मर्दी के बिना नही कुले ला नाँ अपनी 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 करन चल गाड़ी रोको करन भया तुमारी जान को खत्रा है पुलिस तुम्हें चारो तरफ धून रही है तुम पर रोईद भया को अगवा करने का इल्दाम है करन को कुछ नहीं होगा जब तक मैं लोट करना हूं परी मां का खयाल रखना चलो रोईद करन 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 को कुछ नहीं होगा अगर जब तक मैं आप पुलिस टेशन में आउडर इशू कर दिये करन को देखते हैं इक गोली मार दो शूट अचाइट इस माई और शूट इम आइड़ वांट वांट तुम्हाइव पास्टर्ड अपनी बेटी की शादी के मंटप में खूल भाना चाहता है ठारी अंकल मैं यहाँ हूँ बिलकुल सेफ हूँ संभाली अपने दामाद को बाबुजी और पूरे कर लीजिए अपने बड़े बड़े अर्मान तेरा ये नाटक मैं अच्छी तरह से समझता हूँ हरामजादे मैंने आपको बाबुजी के नाम से बुलाया है हरामजादा तो नहीं कहा कवाले अंकल एक तो करण ने मेरी जान बचाई और आप इसे गाली दे रहे तुम नहीं जानते रोहित इसी तरह का नाटक किस कमीने ने मेरी काजल की जान बचागर भी किया था उस दिन तुम्हारी तरह मेरा विश्वास भी जीत पिया था इसने ये गुंडा पैदाईशी मुझरिम है कोई भी इंसान पैदाईशी मुझरिम नहीं होता सहाब या तो बनाया जाता है या पर बन जाता है लेकिन को खून तुमारी रगों में बैरा आए तो दस्वे दर्जे का गंदा खून है कमिश्टर शूर्य देंसे मुझसे बात करो मुझसे पर बाप मेरी मा का नाम मत लो मेरे खून को लल कारने की कोशिश मत करो वरना सर्वनाश होगा सर्वनाश देख रोएत गंदे कीडे को पैडायसी मुझसे कीड़ा हूं मैं कमिश्टर सहाब मैं मुझसे होना और मैं यहां मकारी का नातक करने आया हूँ तो ठीक है अब देखें यह मुझसे क्या करता है यह होगी और रोहित और काजल की ही होगी और यहां इस मंडप में मेरे सामने होगी पंड़ जी, हवन पर बैठिये और रोहत और काजल की साधी करवाईए अभी इसी वक्त तुम पागल हो गया हो? हाँ, हाँ, मैं पागल हो गया हूँ और यह पागल तुम्हे हुकम देता है जो कब और कहाँ से वार करेगा कहाँ नहीं जा सकता और अब तो मैने हथ्यार भी उठा लिया है तो जब तक मैं तुम्हारा आख्री दुश्मन तक ना मिटा दू और तुम्हारी रोहत से शादी ना करा दू तब तक महीं जाओंगा चाहे मौत का पैगाम्भी आए, तब भी नहीं जाओंगा रोरित, काजल, मंदप पे पैठो जाओंगा चपूड्स... कि नढल... किक फूरक दो... इन्गंदर... व कि अचली अधर् gratis जयॡज 라ेडर कि तुरी ज़िसे पर लोगएगा या हाँ मैं पागल हो गया हूँ पागल बेटा खतम हो गए मेरा खांतान खतम गया हा फेलगा तुझे तुम्हे नहीं भाज़ा तो फ्रबाद कर दिया बोल, बोल के तुनेही काजल के माबाप को जहर देकर मारा था हाँ, काजल के माबाप को मैंने मारा था मैंने जहर देकर मारा था क्यों? क्योंकि मुझे सुन्दर लगर प्यारा था सुन्दर लगर चाहिए था ना अब सुन्दर लगर रहा ना हम मेरी उलाद रही, इसलिए तुम सब को खितम गर दोगा मैले तुझे मारूगा, फिर काजल को मारूगा तुम तु है वास्तीन का साफ, वे एक मुझे मुझे भाई साफ करा दरा और दूसे मुझे दस दरा इस तुम एक देव सिंग को खितम गर दोगा कविश्टर जाहब इस मुझरिम में कौन से दर्जे का खून है आपने मेरे खून को गाली दी थी न ये तो आपके ही खानलान का खून है जो अपने ही भाई बेटियों का कत्ल करता फिरता है मुझे तो मेरी गरीबी मेरी मजबूरी में मुझरिम बनाए था ये क्यों मुझरिम बना खेर मैंने तो आज खून कर दिया सही मुझरिम बन गया मैं अब आपके कानून को जो करना है कर ले करन, मेरी बच्चे मैं जानती थी कि तुजरूर कोई अनर्द करने जा रहा है क्या क्या खाला, अनर्द तो हो गया तेरा बेटा आज हो नहीं बन गया खत्म हो गया वो आज सब तक है आज तो खुदी रखना मैं तेरे लिए कुछ ना कर सकावा तुझे माफ कर दे समझ ले ना आज से तेरा बेटा मन गया करन तुम होनी नहीं बने हो करन आज तुमने एक मुझरिम का खात्मा किया है फरक सिर्फ इतना है कि कानून हम पुलिस वालों को इसकी इजासत देता है तुम्हें नहीं आज तुम काजल के सही रखवाले बने हो काजल आज से तुम्हारी ये करन और तुम्हारी लिए रहेगी मैं तुम्हारी लिए कानून चे लड़ूगा काउचा जेर्ली बलाð। काई मन प्रिणे लिएका है तुम्हारी लिए आमन चेisko कान待 दुम्हारी ये छव्म्हारी के इपगात है काई मैं छाल ठाल, आमन आजस tocm कि लंट Animal कर दो कर दो कर दो